बिसम्लाइब आफ्माले नहीं, next question इसी set number six का ही है, जिसमें हमने electric potential find out करना है at point P, यह point कहीं भी हो सकता है, हमने एक दो question किये थे, जिसमें हमने square की जगा पे rectangle लिया था, तब भी उसके center में P रखा था, फिर एक जगा पे हमने P जों सा यह जहां पर D लिका, यहां पर P रखा कर लें तो आपने सब को add करना है, जो भी उनका answer आता है, ठीक है, और दूसरी पास यह कि इसमें जो find out करना है, that is R, Q normally given होता है, Q1, Q2, जितने भी charges है, हर दफाँ आपको R जो उन सा है, वो different find करना होता है, यहां पर देखें, जो D है, D is a distance between two charges, इससे हमारा कोई लेना देन नहीं है, देना देना नहीं है, हमें, we are interested in R, R is a distance between P and the charge Q, any charge Q, Q1, Q2, Q3, इससे अगर यह different होता हम इसको R1, R2, R3, R4 कर सकते हैं, लेकिन यह क्योंकि square के center में है, इसका मतलब है कि R1, because of Q1, distance between Q1 and P is R1, R2 को आपको कह सकते हैं, distance between Q2 and point P, R3, यह सारे के सारे सेम आजाते है इसलिए हम इनको A को find out करेंगे, और बाकियों को हम उसको बाहर निकाल के तो इसके साथ हम करनेगे, लेकिन जब भी आपके पास more than one charge particles हों, और आपने किसी point P पर electric potential find out करना हो, तो उन सब को हम क्या करेंगे, simply add करते चले जाएंगे, यह बड़ी details है, हमने class में discuss किया है, मैं square या rectangle भी हो सकती है, एक symmetry यह भी हो सकती है, कि आपको circle दे दे जाएंगे, circle के पर जो charge है, वो distribute हो, और point P जो किसके center में था, वहाँ पर आपने इसका electric potential find out करना, मतलब यह C के उपर समझे, यह हमारा P point है, center पर, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सारे के सारे charges को add करेंगे, औ और R find out करेंगे, in this case, R is the radius of the circle, so हम इसको भी यह हमने यहाँ पर solve किया था, दूसरे B point में यह किया था, कि सारे charges है, पहले equal distance पर थे, एक दूसरे से, अब हमने क्या किया, सारे charges को एक side पर लेकर आगे, इस से कोई फरक नहीं परता है, क्योंकि charge की जो position है, it doesn't matter, जो चीज ह हमारे उसमें आती है, वो है R, distance between point P to the charge, Q1 or Q2, कोई भी charge हो, जो R है, वो हमने हर दफा, find out करना होता है, तो अगर वो circle पर ही है, point वो ही है, तो इसका मतलब है कि इन दोनों का जो electric potential configuration different है, charge की arrangement different है, लेकिन यहाँ पर electric potential जो है, वो same होगा, उसकी reason यह है, कि charge remain same, and R, distance between point P to the charges remain same, तो इसका यह मतलब कि दोनों cases में हमारे पर electric potential same आएगा, जो different चीजस में आए थी, वो electric field थी, इस वाले case में हर charge की opposite दूसरा charge आ जाता है, इसकी वज़ा से electric field center में cancel हो जाती, only and center, ठीक है, लेकिन इस वाले case में, यह जो charges है, इनके opposite कोई charge नहीं है, तो electric field यहाँ पर zero न added नहीं करती,